प्रभु एक ही दिन में इन सब कामों को करने की सामर्थ्य रखता है। वो अचानक से आपके जीवन में कार्य करेगा।
और आज के दिन में जो भी जरूरतें प्रभु इन भाई बहनों की, इनके परिवार, इनके बच्चों की है, अपने स्वर्गीय धन से परमेश्वर सब जरूरतों को आप पूरा करें।
हम आपका धन्यवाद करते हैं क्योंकि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। यदि आप प्रार्थना करवाना चाहते हैं तो prayer सेंटर में कॉल करें, हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद।
Praise the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि प्रभु आपके जीवन में आपको अंधकार में छिपा हुआ धन देगा। हो सकता है आप इस समय अपने जीवन में फाइनेंशियली स्ट्रगल कर रहे हो, आर्थिक रूप से आप परेशान हो, तंगी से होकर आप गुजर रहे हो। हो सकता है आप सोच रहे हो कि कैसे मेरे परिवार का पालन पोषण होगा, कैसे मैं अपने बच्चों की जरूरतों को पूरा करूंगा, कैसे मैं उन्हें पढ़ाऊंगा, कैसे मैं अपने जीवन में आगे बढ़ पाऊंगा। अनेक प्रकार की बातें हो सकता है आपके मन में चल रही हों, परंतु आज परमेश्वर का वचन आपको उत्साहित करता है कि परमेश्वर आपको स्वर्गीय धन देगा। आपको परमेश्वर स्वर्गीय धन से तृप्त करेगा। आपके जीवन में प्रभु ऐसे अद्भुत आश्चर्य कर्मों को करेगा, इसलिए आप निराश न होएं। हो सकता है आज आप घटी कमी में हैं, लेकिन प्रभु आपको इस घटी कमी से बाहर निकालेगा। हो सकता है आज आप आर्थिक तंगी में हैं, लेकिन प्रभु आपको इस आर्थिक तंगी से बाहर निकालेगा। इसलिए आप ये ना सोचें कि मैं हमेशा इसी परिस्थिति में रहूंगा। नहीं, आज आप गरीबी में हैं, लेकिन प्रभु इस गरीबी से आपको बाहर निकालेगा। एक वचन हम लोग पढ़ेंगे, यशायाह की किताब उसका पैंतालीस अध्याय और तीन पद, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है।
मैं तुझको अंधकार में छिपा हुआ और गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन दूंगा, जिससे तू जान ले कि मैं इज़राइल का परमेश्वर यहोवा हूँ, जो तुझे नाम लेकर बुलाता है। आमीन।
दोस्तों, यहां पर परमेश्वर का वचन कहता है कि मैं तुझे अंधकार में छिपा हुआ धन दूंगा। एक ऐसा धन तुझे दूंगा जो छिपा हुआ है, जिसे तू अभी नहीं जानता, जिसके बारे में तूने कभी नहीं सोचा। एक ऐसा धन जो छिपा हुआ है, जो गुप्त स्थानों में रखा हुआ है। जैसे हम खजाने के बारे में सुनते हैं कि खजाना गुप्त स्थानों में छुपाया जाता था और जिस आदमी को वो खजाना मिल जाए तो वो बहुत अमीर हो जाता था। और आज सुबह में परमेश्वर का वचन आपको और हमें उत्साहित करता है कि परमेश्वर हमें भी, आपको भी अंधकार में छिपा हुआ धन देगा। एक ऐसा धन जो गुप्त में है, एक ऐसा धन जो गड़ा हुआ धन है।
वो प्रभु आपको देगा। मैं यहां पर खजाने की बात नहीं कर रहा हूं कि प्रभु आपको एक खजाना दे देगा या फिर प्रभु आपकी लॉटरी लगा देगा। मैं इस बारे में यहां पर बात नहीं कर रहा हूं, परंतु मैं कह रहा हूं कि परमेश्वर आपको अपने स्वर्गीय धन से तृप्त करेगा, भरपूर करेगा। ये कैसा है ये स्वर्गीय धन? आप जानते हैं सुलेमान के बारे में। सुलेमान ने परमेश्वर से प्रार्थना किया और परमेश्वर ने उसे बुद्धि से भरा, और ऐसी बुद्धि से भरा कि उस बुद्धि के द्वारा वो बहुत अमीर हो गया। उसके पास किसी भी भली वस्तु की घटी कमी नहीं रही, उसके पास बहुत धन संपत्ति हो गई। किसके द्वारा? उस बुद्धि के द्वारा। तो एक तरीके से देखा जाए तो ये बुद्धि भी वो गड़ा हुआ धन है जो उसने पा लिया था और उसके बाद उसके द्वारा वो बहुत अमीर हो गया। इसी प्रकार से हम लोग देखते हैं यूसुफ के जीवन में परमेश्वर ने यूसुफ को ऐसे वरदान से भरा जिस वरदान को इस्तेमाल करने के द्वारा वो प्रधानमंत्री बन गया। जबकि वो जेल में था, वो कठिन समय से होकर गुजर रहा था, वो विपरीत समय में था, उसके सम्मुख केवल रुकावटें और बाधाएं थी, दुख ही दुख थे। लेकिन ऐसे समय में, ऐसे विपरीत समय में परमेश्वर ने उसे एक अद्भुत वरदान से भरा, सपनों का अर्थ बताने का, और उस वरदान के द्वारा वो यूसुफ मिस्र देश का प्रधानमंत्री बन गया। परमेश्वर ने उसे धूली में से उठाकर राजा बना दिया, उस जेल से निकालकर उसे राजा बना दिया। यही तो है वो अंधकार में छुपा हुआ धन, वो गुप्त स्थान में गड़ा हुआ धन, वो यही तो है जिसके बारे में आपने कभी नहीं सोचा, जो आपके आंखों ने नहीं देखा, जो आपके कानों ने नहीं सुना, जो आपके चित्त में भी नहीं समाई। ऐसी बातें अचानक से प्रभु आपके जीवन में कर देगा। अनएक्सपेक्टेड चीजें प्रभु आपके जीवन में कर देगा, ऐसे काम प्रभु आपके जीवन में कर देगा जिनके बारे में आपने कभी नहीं सोचा, जो आपके मन में भी नहीं है। ऐसी बातें प्रभु आपके जीवन में कर देगा। हो सकता है आप इस समय स्ट्रगल कर रहे हो, संघर्ष कर रहे हो अपने जीवन में, आर्थिक तंगी से होकर गुजर रहे हो, गरीबी से होकर गुजर रहे हो, परेशानियों से होकर गुजर रहे हो, लगता हो कि आपका भविष्य अंधकार में है। लेकिन आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि परमेश्वर का वचन कहता है कि वो आपको अंधकार में छिपा हुआ धन देगा, जिसको आप अपनी बल शक्ति, बुद्धि, ज्ञान, समझ से, अपने पैसे से नहीं कर सकते। ऐसे काम प्रभु आपके जीवन में चुटकियों में कर देंगे। अचानक से आपके जीवन में वो काम हो जाएंगे। आप स्ट्रगल कर रहे हैं, विपत्ति से होकर गुजर रहे हैं, कठिन समय से होकर गुजर रहे हैं, परंतु एक दिन ऐसा आएगा जब आपकी आंखें खुलेंगी, अचानक से आप देखेंगे कि आपके जीवन में बहुत बड़ा आश्चर्य कर्म प्रभु ने कर दिया।
एक अद्भुत आश्चर्य कर्म जो आपकी सोच और आपकी समझ से परे होगा, ऐसे प्रभु आपके जीवन में करेगा। आपको प्रभु अपने दान वरदानों से भरेगा, जिनको इस्तेमाल करने के द्वारा आप अपने जीवन में सफल हो जाओगे, आप अपने जीवन में आगे बढ़ पाओगे, आप अपने जीवन में ऊंचाइयों पर पहुंच जाओगे। ऐसे दान वरदानों से प्रभु आपको भरेगा, ऐसे मार्गों को प्रभु आपके लिए खोल देगा, ऐसी अपॉर्चुनिटी प्रभु आपके जीवन में देगा, ऐसे आइडिया प्रभु आपको देगा जिनको इस्तेमाल करने के द्वारा आप अपने जीवन में सफल हो जाओगे। यही तो वो अंधकार में छिपा हुआ धन और गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन है जिसके बारे में आपने नहीं सोचा है, लेकिन प्रभु अचानक से आपके जीवन में कार्य करेगा और वो सब आपको दे देगा। कोई बात नहीं अगर आप इस समय स्ट्रगल कर रहे हैं। बहुत से भाई बहन हैं जो सोचते हैं समय बीत चुका है, समय बीत चुका है, अब हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन यदि आप प्रभु पर भरोसा करते हैं तो प्रभु एक ही दिन में आपके जीवन में वो सब कर सकता है जो आपने इतने लंबे समय से नहीं किया है। वो प्रभु आपके जीवन में एक ही दिन में कर सकता है। हम रूत के जीवन में देखते हैं, वो भी अपने जीवन में बहुत अधिक स्ट्रगल कर रही थी। एक भी दाना उनके पास खाने के लिए नहीं था, लेकिन अचानक से उसकी मुलाकात बोअज से होती है, जो बहुत धनवान व्यक्ति है, बहुत दयालु व्यक्ति है, और उसका जीवन, रूत का जीवन वहीं से बदल जाता है। अचानक से जो उसने नहीं सोचा था, परमेश्वर ने वो उसके जीवन में कर दिया। और जहां जिस खेत में वो बालें बिन रही थी और उस खेत के जो कर्मचारी थे वो उसे भगा रहे थे, वही रूत उस खेत की मालकिन बन गई। दोस्तों, परमेश्वर के लिए कोई काम असंभव नहीं है। यदि आप उस पर भरोसा रखते हैं, उसके पीछे चलते हैं, तो अपनी परिस्थितियों को देखकर निराश न होएं। ये न सोचें कि मैं कभी नहीं कर पाऊंगा। नहीं, प्रभु आपके जीवन के द्वारा करेगा। हो सकता है आप अपना घर खरीदना चाहते हो, आप कुछ बड़ा करना चाहते हो, आप अपने बच्चों की शादी करना चाहते हो, लेकिन अभी तक आप नहीं कर पा रहे। आप कोई बिजनेस शुरू करना चाहते हैं लेकिन अभी तक नहीं कर पा रहे हैं, तो आप निराश न होएं। प्रभु एक ही दिन में इन सब कामों को करने की सामर्थ्य रखता है। वो अचानक से आपके जीवन में कार्य करेगा, अचानक से आपके जीवन में कार्य हो जाएंगे और आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये सब कैसे हो गया मेरे जीवन में, क्योंकि परमेश्वर एक ऐसा परमेश्वर है, हमारा परमेश्वर है जो अंधकार में छिपा हुआ धन देता है, जो गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन देता है। मीन्स वो अपने लोगों के लिए प्रबंध करता है, अचानक से उनके जीवन में कार्य कर देता है। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत आयत से आशीष दे। आमीन।
परमेश्वर के वचनों पर मनन करने से आप प्रभावशाली होंगे और आपके काम सफल होंगे। इसलिए इन परमेश्वर के वचनों को अपने घर पर लगा लें और दिन रात इन पर मनन करें, तो परमेश्वर आपको आशीषित करेंगे, इन वचनों को आपके जीवन में पूरा करेंगे। यदि आप इन वचनों को फ्रेम में चाहते हैं तो इस नंबर पर कांटेक्ट करें eight zero seven seven zero zero seven six nine five. धन्यवाद।
जय मसीह की। मैं महाराष्ट्र से बोल रही सुरेखा मेश्राम। मेरी दो गवाही है। मेरी पहली गवाही है, मेरा घर का बहुत प्रॉब्लम चल रहा था, मेरे को बिकना था वो घर, तो वो उसमें फिर एक किराएदार आया, हमने वो किराएदार रखा। फिर उसने बोला कि मैं ही घर लेता। फिर उसने छः महीने का हमको इशार दिया। फिर इशार देने के बाद खरीदी का जैसा करार हो गया, खरीदी करता। तो फिर उसने बोला कि मैं खरीदी अभी थोड़े थोड़े पैसे दे देता। तो हमने बोला नहीं, ऐसा नहीं, हमको पूरे पैसे होना। तो फिर उन्होंने जैसा नहीं बोल रहा था, फिर उसने हमारे सब पर पुलिस केस डाली। फिर मैंने आपके सेंटर में अमृता सिस्टर के मैंने सेंटर में कॉल किया व्हाट्सएप के द्वारा। तो फिर आप लोगों ने हमारे लिए prayer करी, तो फिर हमसे वहाँ से पुलिस केस का पूरा मैटर सॉल्व हो गया। फिर वो हमने उसको चार पाँच महीने का और टाइम दिया, तो फिर वो खुद उसने पाँच महीने के बाद खरीदी कर दी, हमारा वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। इसलिए मैं प्रभु यीशु का धन्यवाद करती। और मेरी दूसरी गवाही है, मेरे आ, मेरा लड़का लड़के को उसके दोस्तों ने बहुत गलत रास्ते में लेके जा लेके गए था गए थे और उसको रात रात देर रात देरी से उसको जैसा घर पे नहीं आने देते थे, कुछ खिलाते पिलाते थे। तो मैंने वो भी prayer सेंटर में अमृता सिस्टर के यहाँ फोन व्हाट्सएप के द्वारा फ़ोन किया था। तो आप लोगों ने वो भी मेरे बच्चे के लिए प्रार्थना की और वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गया। इसलिए मैं प्रभु यीशु का धन्यवाद करती। और इसके पहले भी मेरा मेरे बच्चे के जीवन में, मेरे जीवन में और मेरे घर के प्रॉब्लम बहुत सॉल्व हो गए, इसलिए मैं प्रभु यीशु का धन्यवाद करती। जय मसीह की।
सो हम प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद करते हैं आज के इस नए दिन, इस नई सुबह के लिए। और मैं आशा करती हूँ आप खुश और आनंदित हैं और प्रभु के इस वचन को सुनकर आपने आशीष पाई है। सो आइए मिलकर प्रार्थना करें। धन्यवाद करते हैं प्यारे पिता, हमारे प्यारे प्रभु, हम सबसे प्यार करने वाले यीशु, आपका हृदय से धन्यवाद करते हैं पिता कि आप हमसे प्यार करते हैं, हम सबको आपने अपना बेटा बेटी बनाया है पिता। और धन्यवाद देते हैं प्रभु कि तेरा नाम जो स्वर्ग में पवित्र है वो हम सबके जीवनों में भी पवित्र माना जाए पिता। धन्यवाद पिता कि आप हम सबकी प्रार्थनाओं का उत्तर देते हैं और उसे सुनते हैं पिता, आपका धन्यवाद करते हैं। विशेष रूप से धन्यवाद करते हैं प्रभु आज की सुंदर संगति के लिए प्रभु जो आपने हम सबको दी है प्रभु, और हर एक के मन को तैयार किया प्रभु कि सुबह में परमेश्वर तेरे लोग तेरे सम्मुख आए, तुझसे प्रार्थना करे, तुझसे बातचीत करे, अपने जीवन के हालातों को तुझे सुनाए परमेश्वर, और तेरे वचनों से परमेश्वर प्रभु वो उत्साहित हो सके। प्यारे खुदा, मैं धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु, विशेष रूप से प्रभु रात के नी, अच्छी नींद के लिए, रात की सुरक्षा के लिए प्रभु तेरा धन्यवाद करते हैं। और इस नए दिन में प्रभु हम सबको जीवित रखने के लिए आपका धन्यवाद करते हैं प्रभु। आज के दिन को आपके हाथों में देते हैं, जैसी आपकी योजनाएं हैं प्रभु, वो योजनाएं हमारे जीवन में पूरी होने पाए और हर एक जन प्रभु आपकी योजना के तहत चलने पाए प्रभु। ज्ञान बुद्धि समझ दे परमेश्वर, शांति दे, आराम दे, विश्राम दे परमेश्वर। और प्रभु हर एक जन जो व्याकुल है प्रभु, उदास है परमेश्वर, उनकी व्याकुलता उदासी को दूर करे प्रभु और उन्हें सामर्थ्य से भरे परमेश्वर पिता। Thank you father, आप उन्हें पावर दे, स्ट्रेंथ दे परमेश्वर पिता कि प्रभु वो आगे बढ़ सके पिता। धन्यवाद करते प्रभु आज के दिन में होने वाले हर एक काम को प्रभु जो आपके लोग करने जा रहे हैं या फिर योजना बनाई है, प्लान्स बनाए हैं प्रभु और तैयारी की है प्रभु, उसमें प्रभु आप उनके साथ में हुए मेरे परमेश्वर। इनकी यात्राओं को आज के दिन में सफल करें, इनके कामों को सफल करें, इनके लिए सब कुछ का प्रबंध करें। और आज के दिन में जो भी जरूरतें प्रभु इन भाई बहनों की, इनके परिवार, इनके बच्चों की है, अपने स्वर्गीय धन से परमेश्वर सब जरूरतों को आप पूरा करें। विशेष रूप से आज के वचन के लिए धन्यवादी है प्रभु। सच में प्रभु आप अपने लोगों से वादा करते कि आप उन्हें प्रभु अंधकार में छिपा हुआ और गुप्त स्थानों में गड़ा हुआ धन देंगे। हाँ परमेश्वर, आपने ये वायदा करा कि आप सब कुछ प्रोवाइड कराएंगे। आप प्रभु उन्हें आइडियाज देंगे, थॉट्स देंगे, ऐसा रास्तों को तैयार करेंगे प्रभु जिसमें चलकर जिन बातों को अपनाकर परमेश्वर प्रभु वो आगे बढ़ते चले जाए। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु, ऐसे आइडियाज, ऐसे थॉट्स परमेश्वर, ऐसा काम परमेश्वर आप इन्हें दे प्रभु जिसको करके प्रभु वो प्रभु आपके नाम को ऊंचा कर सके। और सच में मेरे परमेश्वर प्रभु, जिस प्रकार प्रभु यीशु मसीह आपने मेरे पिता सुलेमान को बुद्धि दिया मेरे परमेश्वर, उस बुद्धि के द्वारा परमेश्वर उसको बहुत सारा वैभव, ऐश्वर्य और सब कुछ प्रभु तूने उसे दिया, उसी प्रकार इन भाई बहनों को भी ऐसी बुद्धि दे प्रभु कि किस प्रकार वो काम करे, किस प्रकार परमेश्वर वो आगे बढ़े, किस प्रकार प्रभु उन्हें आगे चलना है, वो सारे विजन थॉट्स परमेश्वर तेरी ओर से प्रभु तेरे लोगों की तरफ आने पाए पिता, और उसको अपना के प्रभु वो आगे बढ़ सके मेरे खुदावंद मेरे पिता। मैं दुआ करती हूँ आज बहुत से लोग हैं जो घटी कमी में है, जिनकी जरूरतें नहीं पूरी हो पा रही है प्रभु, जो अपने परिवार को प्रभु अच्छे से प्रभु उनके लिए प्रबंध नहीं कर पा रहे हैं प्रभु, उनके लिए प्रभु सब इंतजाम नहीं कर पा रहे परमेश्वर। आज प्रभु घटी कमियां है प्रभु, आपसे प्रार्थना है परमेश्वर अपने महिमा में धन से परमेश्वर उनके लिए पूरा करे, उनके लिए ऐसा रास्ता निकाले, ऐसा जॉब दे प्रभु, ऐसा बिजनेस दे प्रभु, ऐसा आइडिया दे प्रभु, ताकि परमेश्वर पिता वो सारी बातों में परमेश्वर आगे बढ़े, सफल हो, प्रतिष्ठित हो और प्रॉस्पर होने पाए पिता परमेश्वर, और जिससे आपके नाम की महिमा होने पाए पिता। हर एक घटी कमी, हर एक कमी प्रभु इनके जीवन से चली जाए। तेरा वचन कहता है परमेश्वर कि जो चिंता करता है प्रभु, आप उनसे कहते हैं कि अपनी चिंता मुझे दे दो क्योंकि मुझे तुम्हारा ध्यान है। प्रभु आपको ध्यान है प्रभु कि इनके जीवन में क्या कमी है, क्या घटी है, क्या कर्जे, क्या सब कुछ हो रहा है, वो सब आपको पता है प्रभु। आप इनके मांगने के अनुसार इनके जीवन में पूरा करें प्यारे खुदावंद पिता। इनके कर्ज दूर करें प्रभु, इनके बच्चों के लिए अच्छा प्रबंध करें, इनके परिवार के लिए, इनके प्रभु घर के लिए, इनके घर के लोगों के लिए प्रभु अच्छा प्रबंध करें प्रभु, ताकि आपके लोग हायर एंड हायर पोस्ट पर नियुक्त होने पाए। जिस प्रकार यूसुफ के लाइफ में किया, जिस प्रकार रूत के जीवन में किया, उसी प्रकार प्रभु ये तेरे बेटे बेटियां हैं और तूने इन्हें अपने संतान बनाया है प्रभु। तो प्रभु अपने लोगों को पिता परमेश्वर best job, best position, promotions, transfers प्रभु जो उनके लाइफ के लिए अच्छा है वो आप उनके जीवन में करें, ताकि वो आगे बढ़े और तेरे नाम को महिमा दे परमेश्वर। और प्रभु आज प्रभु ये किसी भी घटी कमी में न रहे, वरन इनके लिए सब कुछ का प्रबंध होने पाए पिता। धन्यवाद पिता, जितने भाई बहनों ने अपनी विनतियों को दिया है, अपनी फैमिली प्रॉब्लम्स को, बच्चों की लाइफ की प्रॉब्लम्स को पिता, बहुत से जो गलत संगति में पड़ गए प्रभु, एडिक्शन में पड़ गए प्रभु, गलत रास्तों में चल रहे हैं प्रभु, प्रभु आगे बढ़ने के लिए शॉर्टकट्स प्रभु अपना रहे हैं प्रभु, उतावली है प्रभु उन्हें धन इकट्ठा करने की प्रभु, तो आज उन उतावलीपन से, उस शॉर्टकट से परमेश्वर प्रभु इन भाई बहनों को, इनके बच्चों को, हर एक उस जन को जो तेरे नाम पर विश्वास करता है बचाएं परमेश्वर, वरन वो हर बात के लिए तुझ पर डिपेंड हो और प्रभु तेरे द्वारा अगुवाई किए जाएं, तेरे द्वारा प्रभु उन्हें आइडियाज और थॉट्स मिले परमेश्वर, ताकि वो सही मार्ग में, सही रास्ते पर चलकर सही तरीके से प्रभु वो कमा कर परमेश्वर पिता अपने परिवार की सारी जिम्मेदारियों को पूरा कर सके पिता। धन्यवाद करते प्यारे प्रभु जी। विशेष रूप से जो बच्चे स्टडी कर रहे हैं, यदि किसी भी सब्जेक्ट में वीक हैं तो प्रभु उस सब्जेक्ट में स्ट्रांग होने में मदद सहायता करे प्रभु। जो भी इन्हें समझ नहीं आता प्रभु, समझने की बुद्धि दे मेरे परमेश्वर पिता। आपसे प्रार्थना है जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं प्रभु, उनकी प्रिपरेशन में प्रभु आप उन्हें और सामर्थ्य दें प्रभु, और जो इंटरव्यू देने वाले हैं प्रभु और एग्जाम्स देने वाले हैं प्रभु, उनकी सहायता और मदद करे परमेश्वर, ताकि वो बहुत अच्छे से अपने एग्जाम्स को राइट करें और प्रभु उसमें क्वालिफाइड होने पाए प्रभु, जिससे जब वो क्वालिफाइड हो तो उससे पिता आपके नाम की जो पवित्र है महिमा होने पाए पिता। Thank you Lord. विशेष कर प्रार्थना है प्रभु जिनका अभी तक मैरिज नहीं हो पाया प्रभु, वो इस बात के लिए चिंतित है प्रभु, उन्हें बेस्ट लाइफ पार्टनर आप दें प्रभु, संतान की आशीष आप दें, घर की आशीष आप दें प्रभु, एक अच्छा आत्मिक जीवन आप इन्हें दें और प्रभु विशेष रूप से हर प्रकार के लड़ाई झगड़ों से प्रभु आप इन्हें बचाएं। आज जहां कहीं भी तेरे लोग जाएं, आने जाने में प्रभु आपकी प्रोटेक्शन को, आपके प्रभु होली एंजल्स का प्रोटेक्शन मांगते प्रभु, और प्रभु विशेष रूप से प्रभु इनके कामों पर आशीष दें पिता, रुकावटों को दूर करे। बहुत से काम है प्रभु जो रुके हैं, जो नहीं पूरे हो पा रहे हैं प्रभु, उन्हें पूरा होने में आप मदद करें पिता। धन्यवाद करते जितने भाई बहन सेवा कार्यों में हमारे साथ शामिल होते हैं उन्हें आशीष दीजिए प्रभु, जो बढ़ रहे हैं पिता उन्हें और बढ़ाइए पिता। विशेष रूप से जिन्होंने आपके राज्य में बोया उन्हें फलवंत करे, आशीष दे।
हर एक घटी कमियों को दूर करें, अपरंपार आशीषों की वर्षा आप उनके ऊपर करें पिता। सच में प्रभु ये तेरे प्रेम करने वाले लोग हैं और उन्होंने अपने प्रेम को बीज के रूप में प्रकट किया। खुदावंद आप उन्हें बहुत तायत से प्रभु आशीष दे मेरे पिता। जितनों ने विनती प्रार्थनाओं को भेजा है, धन्यवाद यीशु, आप हर एक की सुधि लेते हैं, हर एक के ऊपर आपका ध्यान है प्रभु, और सच में आप उनकी प्रार्थनाओं का उत्तर दें। धन्यवाद यीशु के नाम से विनती को मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।